दोसकार आप देख रहे हैं इंडिया निउस मैं हूँ आपके साथ में रितुत अमर बिल्टी की शुरुआत करेंगे बड़ी खबर के साथ तो आपको पताते हैं इस वक्त की बड़ी खबर सुक्मा से जहां पर सी आर पी एफ ने बड़ी कारवाई की है और भारी मातरा में विस्पोटक पदार्थ बरामद हुए है CRPF को 21 मार्च को नकसलियों ने हमला किया था और इस बड़ी कारवाई में विस्पोटक पदार्थ बरामद हुए हमले में कई नकसलियों के घाल होने की संभावरा भी तो SPF, CRPF के जवारों ने ये जवाबी कारवाई की थी तो आपको बता दे इस वक्त की बड़ी ख़बर जो की सुक्मा से है जोहाँ पर CRPF ने बड़ी कारवाई की है और आपको बता दे कि भारी मातरा में विस्पोटक भी बरामत किये है CRPF की टीम ने और किस माश को नकसलियों ने हमला किया था और इस हमले में आपको बता दे कि कई नकसलियों के घाल होने की भी ख़बर थी हाला कि भारी मातरा में विस्पोटक पदार भी बरामत किये है CRPF के टीम ने ये बड़ी कारवाई के समाज को नकसलियों ने हमला किया था और जवाबी कारवाई भी फिर CRPF की टीम ने की थी हमले में कई नकसलियों के घायल होने की सभावरा भी जताई जा रही है तो STF और CRPF की जवारों ने जवाबी कारवाई की थी और तब बड़ी मात्रा में ये विस्पोटक पदार्थ बरामत भी हुए CRPF की टीम को तो सुक्मा से बड़ी खबर बड़ी जानकारी हम आपको दे रहे हैं तस्वीरे साफ आप देख सकते हैं टीवी स्क्रीन पर भारी मात्रा में ये विस्पोटक ये असला बरामत किया गया है 21 माशूर अक्सलियों के साथ हमला हुआ था और CRPF की टीम ने जवाबी कारवाई भी की थी और उस जवाबी कारवाई में ये भी कहा जा रहा है कि कई नक्सली खायल भी हुए है ये इस नमादर जिताई जा रही है हलाकि आपको पता दे कि साथ ही कई विस्पोटक पदार्थ और सामगरे भी बरामत की गई है CRPF की टीम ने एक बड़ी सफलता हासल की और ये बड़ी कारवाई जिसमें कई विस्पोटक पदार्थ भी बरामत हुए है तो हमले में कई नक्सलीों के घायल होने की भी खबर है STF और CRPF की संयुक्त कारवाई थी जवाबों आपको बता दे कि जब नक्सलीों ने हमला किया था तो जवाब में इन जवानों ने कारवाई की थी और इसके साथ ये भी बताय जा रहा था कि इस हमले में कई ऐसे नक्सली हैं जो की घायल भी हुए है साथ ही भारी मातरा में विस्पोचक पदार्थ भी बरामत किये गए थे इस हमले में तो आपको बता दे जो तस्वीर आप TV स्क्रीन पर देख रहे हैं यह उन्हीं विस्पोचक पदार्थों की तस्वीरे हैं उन्हीं विस्पोटक सामगरी की तस्वीरे हैं जो कि CRPF की टीम ने बरामत की है 21 मार्च को जो नकसली थे उन्होंने हामला किया था और साथी जवाबी कारवाई की थी STF और CRPF की टीम ने और इस जवाबी कारवाई में कई ऐसे नकसली थे जो कि घायल भी हुए